आप भी ब्रेकफस्ट में चाय के साथ पराँचा खाते हैं, तो भय तुरंत बंद कर दे, वह ना पेट का बैंड बज़ जाएगा, देखर आप जीवन अरवेदा, नमस्कार मेरा, नाम है मेगा स्वागित करती हूँ आप सभी कार, वैसे देखा जाए तो आम तोर पे चाय के दूर ब्रेकफस्ट तक नहीं करते, ब्रेकफस्ट में बिस्किट या फिर पराँचा खाकर निकल पड़ते हैं, इसकी एक बज़े है भारती लोगों को पराँचा खाना बहुत पसंद भी है, ज्यादा तर घरों में सुबह के समय पराँचा ही बनता है, बहुत मज़े से ख सुबह की शुरुआत, ब्रेकफस्ट के साथ करने चाहिए, लेकिन कुछ लोग ब्रेकफस्ट में च्वाइक के साथ पराँचा खाकर निकल पड़ते हैं, ऐसे में पराँचा और चाय दोनों ही हेवी होते हैं, य्यारी चाहे है Лाईट और एक हेवी embodied के लमले की प्राणच चाय में फेनोलिक रसाइन होता है यह पेट की परत कोक आईरन कॉम्प्लेक्स को बढ़ाते हैं इसे शरीर में परयाप्त मात्रा में आईरन नहीं पहुच पाता जिन लोगों में आईरन की कमी होती है उन्हें भूल कर भी चाय के साथ पराठा नहीं खाना है इससे उनकी समस्य चाय और जादा बढ़ सकती है जो लोग खून की कमी से भी जूज रहे हैं उन्हें भी चाय के साथ पराठे का सेवर नहीं करना आप पहले पराठा खाले उसके एक डिड़ घंटे बाद आप चाय पिए या पहले चाय पीले पराठा बाद में खाले पोशक तत्वो को करे अ और चाय के साथ उन्हें लेते हैं तो फिर हमारा पीट खराब हो सकता है चाय अगर आपको पीनी है तो कैसे पिए पहले तू यह जान ले वैसे तो चाय पीना सेहत के लिए नुकसान दैख है लेकिन आपको चाय के शौकीन है ना तो दो कब चाय दिन में पी सकते हैं खाना चाय के कम से 45 मिनट के बाद यानि एक घंटे के आसपास या फिर 45 मिनट के बाद आप चाय पीए ब्रिकफर्स या लंच के एक घंटे बाद ही आप चाय पीए शाम को स्नेक्स के साथ भी आप चाय का अनन्द ले सकते हैं लेकिन परांठा के साथ उसी वक्त चाय बिल्कुल बिना भी आई हमारों देश आपको जान करें देना था ताकि हम चाहते हमारे देश की जंता हेल्दी वेल्दी रहें देख रहते हैं आप जीवन अर्वेदा नास्कार